धराधार हथियार से लोग बता रहे हैं कि तलवार लेकर निकलते हैं, जैसे फिल्मों में आपने सीन देखा होगा उसी तरह से ठीक यहाँ भी होता है। और मांग क्या है, क्या चाहते हैं आप लोग?
चाहते हैं कि जो उसका है वो सब टूटना चाहिए और ऐसे लोग को गांव में क्या देश में रहने के भी ये नहीं।
ये कब होगी? अब वही तो मैं कह रहा हूँ कि अगर जाति विशेष समुदाय का मामला होता तो अब तक एक्शन आपको धरातल पर दिखने लगता, लेकिन अभी यहाँ कोई एक्शन दिख रहा है?
जी। जी।
आप खुद देख लीजिए।
जी। जी जी, आप बात सही कह रहे हैं। इधर आ, बस पुलिस टीम की ड्यूटी की जो गाइडलाइन है, इन्हें बताया गया है कि आपको वहाँ देख रेख करना है ताकि कोई बात विवाद ना हो। और ये घटना स्थल है, लोग बता रहे हैं कि यही वो घटना स्थल पे
इनकाउंटर भी होता, अब तक बहुत कार्रवाइयाँ जो है वो धरातल पर दिख देखने को आपको मिलती, लेकिन आज पाँच दिन बीतने को है।
जी। जी।
प्रशासन ने हमें तीन दिन का आश्वासन दिया था, लेकिन पांचवा दिन भी बीत रहा है।
जी।
अभी तक आप देखेंगे तो धरातल पे कोई एक्शन नज़र नहीं आ रहा है।
जी। जी।
अब कागज़ में क्या कर रहे हैं ये लोग, वही लोग बता सकते हैं।
ऐसे लोगों की कॉल डिटेल्स भी चेक होनी चाहिए। दरोगा क्या बात करता था, दरोगा अपने घर को कैसे उकसाता था, दरोगा दबंगों को किस तरह से उकसाया करता था, फोन पे क्या जानकारी देती थी। और ऐसे लोगों के ऊपर कठोरतम कार्रवाई होनी चाहिए। अगर कॉल डिटेल्स निकल गया तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अगर साक्षात अगर निकलता है और यह साबित हो जाता है कि दरोगा अपने घर के भाई को उकसाता था, अपने हमराहियों को उकसाता था, तो कठोरतम कार्रवाई होनी चाहिए, है ना?
अरे भाई, कठोरतम कार्रवाई कब होगी? राजा राम द्विवेदी ने बुलाया था कि भाई आपके खिलाफ एक शिकायती प्रार्थना पत्र है, तो मैं गया था।
जी। जी।
तो उस दौरान उनसे बातचीत हुई तो हमने कहा ये सब फर्जी शिकायतें हैं, ऐसी कोई वारदात या ऐसी कोई बातें नहीं हुई है।
जी।
तो उन्होंने ये कहा था कि देखिए ये अहिर बिरादरी है, बिना मार या मर्डर किए मानने वाली नहीं है।
जी। ऐसा भी बात है।
तो कहीं ना कहीं इंटेंशन यही है कि भाई अहिर है तो इनको उकसाइए, मार मर्डर करें ये लोग आपस में।
जी। जी।
अगर यही मैं कहता हूँ कि अगर ये अदर बिरादरी का मैटर होता है, चाहे ठाकुर का होता, ब्राह्मण का होता या मुस्लिम का होता, तो बुलडोजर
जी। सरकार का मांग क्या है, आप लोग क्या चाहते हैं?
देखिए, जो मांग हमने पहले भी प्रार्थना पत्र जरिए रखी, कभी कोई एक्शन नहीं लिया गया।
जी। जी।
अब जो मांगे हैं
जी।
तो कहीं ना कहीं बाबा का जो बुलडोजर है वो एक्शन में होना चाहिए।
जी। जी।
दूसरी तरफ आरोपी का एनकाउंटर होना चाहिए।
जी।
ठीक, अगर जो भी अभियुक्त बचते हैं उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाई जाए ताकि वो जीवन पर्यंत जेल में न रहे, जेल में रहे, ताकि इससे एक नज़ीर बने, समाज में एक संदेश जाए कि कहीं फिर इस तरह की वारदात न हो।
जी। जी।
बाकी पीड़ित परिवार को भाई जो सरकार मदद कर सके, जितना अच्छे तरीके से अपनी मदद करें।
आ, कुछ गांव के लोग, कुछ आ, समस्त जो ग्रामवासी हैं, आपके अगल बगल के लोग हैं, आ, कुछ लोगों का ऐसा भी बयान आया है कि ये यादव का मामला है, शायद इसके लिए कार्रवाई न हो रही हो, इसको लेकर क्या कहिएगा?
देखिए, इसके संबंध में प्रशासनिक कर्मचारी अधिकारी भी कहते रहे हैं कि ये मुख्य आरोपी का पिता है, कई बार फर्जी शिकायतें थाना स्थानीय पर करता रहा है।
जी। जी।
तो हमको वर्तमान समय में थाना अध्यक्ष राजा राम द्विवेदी ने बुलाया था कि भाई आपके खिलाफ एक शिकायती प्रार्थना पत्र है, तो मैं गया था।
जी।
तो उस दौरान उनसे बातचीत हुई तो हमने कहा ये सब फर्जी शिकायतें हैं, ऐसी कोई वारदात या ऐसी कोई बातें नहीं हुई है। तो उन्होंने ये कहा था कि देखिए ये अहिर बिरादरी है, बिना मार या मर्डर किए मानने वाली नहीं है।
जी। ऐसा भी बात कर
तो कहीं ना कहीं इंटेंशन यही है कि भाई अहिर है तो इनको उकसाइए, मार मर्डर करें ये लोग आपस में।
जी। जी। जी।
अगर यही मैं कहता हूँ कि अगर ये अदर बिरादरी का मैटर होता, चाहे ठाकुर का होता, ब्राह्मण का होता या मुस्लिम का होता, तो बुलडोजर एक्शन भी होता, अब तक इनकाउंटर भी होता, अब तक बहुत कार्रवाइयाँ जो है वो धरातल पर दिख देखने को आपको मिलती।
जी। जी।
लेकिन आज पाँच दिन बीतने को है, प्रशासन ने हमें तीन दिन का आश्वासन दिया था, लेकिन पांचवा दिन भी बीत रहा है।
जी।
अभी तक आप देखेंगे तो धरातल पे कोई एक्शन नज़र नहीं आ रहा है।
जी। जी।
अब कागज़ में क्या कर रहे हैं ये लोग, वही लोग बता सकते हैं।
ऐसे लोगों की कॉल डिटेल्स भी चेक होनी चाहिए। दरोगा क्या बात करता था, दरोगा अपने घर को कैसे उकसाता था, दरोगा दबंगों को किस तरह से उकसाया करता था, फोन पे क्या जानकारी देती थी, और ऐसे लोगों के ऊपर कठोरतम कार्रवाई होनी चाहिए। अगर कॉल डिटेल्स निकल गया तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अगर साक्षात अगर निकलता है और यह साबित हो जाता है कि दरोगा अपने घर के भाई को उकसाता था, अपने हमराहियों को उकसाता था, तो कठोरतम कार्रवाई होनी चाहिए, है ना?
अरे भाई कठोरतम कार्रवाई कब होगी,
जी।
बताइए कब होगी? अब वही तो मैं कह रहा हूँ कि अगर जाति विशेष समुदाय का मामला होता तो अब तक एक्शन आपको धरातल पर दिखने लगता, लेकिन अभी यहाँ कोई एक्शन दिख रहा है?
जी। जी।
आप खुद देख लीजिए।
जी। जी जी, आप बात सही कह रहे हैं। इधर आ, बस पुलिस टीम की ड्यूटी की जो गाइडलाइन है, इन्हें बताया गया है कि आपको वहाँ देख रेख करना है ताकि कोई बात विवाद ना हो। और ये घटना स्थल है, लोग बता रहे हैं कि यही वो घटना स्थल पे आ, anurag yadav ना, anurag yadav के यहाँ गला रेत दिया जाता है। बगल में प्राथमिक विद्यालय है। ये बताते हैं कि हम किसी तरह से अपनी जान बचाकर भगे थे। मैं एक बार फिर से, अच्छा यहाँ यही वो जगह है, गांव के लोग यहाँ मौजूद थे, ठीक है वही जगह है और यहीं पे गला रेत दिया जाता है।
anurag yadav ना, anurag yadav के यहाँ ही गला रेत दिया जाता है। बगल में प्राथमिक विद्यालय है। ये बताते हैं कि हम किसी तरह से अपनी जान बचाकर भगे थे। मैं एक बार फिर से, अच्छा यहाँ यही वो जगह है, गांव के लोग यहाँ मौजूद थे, ठीक है वही जगह है और यहीं पे गला रेत दिया जाता है धराधार हथियार से। लोग बता रहे हैं कि तलवार लेकर निकलते हैं, जैसे फिल्मों में आपने सीन देखा होगा उसी तरह से ठीक यहाँ भी होता है और गला रेत दिया जाता है। यहाँ उत्तर प्रदेश पुलिस टीम की जो गाइडलाइन है उसे सर फॉलो कर रहे हैं ताकि कोई बात विवाद ना हो। इनको जो दिशा निर्देश दिया गया है वही कर सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं आपने देखा होगा देवरिया कांड में, देवरिया कांड ने भी दिल दहला दिया था। शायद राजस्व विभाग अपने समय से काम निपटारा करता तो शायद यह घटना नहीं हो जाती थी, नहीं हो जाती। लेकिन जिसका एक ही बेटा था वो भी चिराग बुझ गया। बेहद दुखद है, पिताजी का रो रो कर बुरा हाल है। पिताजी बात करने की स्थिति में नहीं है। अब वो सोच रहे हैं कि अब हम करेंगे क्या। पिताजी काफ़ी चिंतित हैं, काफ़ी परेशान हैं और अपने न्याय की गुहार लगा रहे हैं लोगों से। अब भैया, अब तक जनप्रतिनिधि का क्या सहयोग है, शासन प्रशासन का क्या सहयोग है?
कुछ सहयोग नहीं है अभी तक, कुछ भी नहीं हुआ अभी तक। संडे हो गया अभी, अभी तक कुछ भी नहीं है।
आखिर कहाँ से चूक हो रही है, क्यों नहीं इस पे एक्शन लिया जा रहा है?
वो आप लोग बताइए कहाँ से चूक हो रही है, सरकार से पूछिए, हमें क्या, हम तो पीड़ित परिवार से हैं। अब सरकार से पूछिए चूक कहाँ से हो रही है।
जानकारी मिली है कि कल गिरफ्तारी भी हुई है यहाँ।
वो तो उनको करना ही है, नहीं करेंगे तो दिखाएंगे क्या?
क्या लगता है इसमें कार्रवाई होगी कि बस हीला हवेली होगा?
वो कैसे बता सकते हो, हम नहीं बता सकते उसमें क्या होगा, क्योंकि सरकार अभी तक कुछ की ही नहीं। अभी तो सिर्फ
आप लोगों की मांग क्या है, क्या चाहते हैं आप लोग?
कितना जन को बता चुके हैं, मांग क्या बताए, मांग अभी जो मांगे आज तक मिला ही नहीं, कुछ नहीं मिला। तो अभी क्या एक ही चीज़ बताते रहे बार बार।
आपकी भैया मांग क्या है, क्या चाहते हैं आप लोग?
चाहते हैं कि जो उसका है वो सब टूटना चाहिए और ऐसे लोग को गांव में क्या देश में रहने के भी ये नहीं है। ऐसे लोग को तो गांव छोड़ो देश में भी रहने का लायक नहीं है।
जी।
प्लस जो है वो तो गिरना ही चाहिए।
फिर उसके बाद क्या मांग करते हैं? अगर मान लीजिए एक दो साल बाद फिर छूट जाएगा, फिर एक बड़ी घटना होगी, इसको लेके क्या कहिएगा?
इसके लिए तो पहले ही बोल रहे को गांव में आना नहीं चाहिए, गांव में दिखना ही नहीं चाहिए। ऐसे लोग को तो गांव में दिखना नहीं चाहिए और सरकार से उम्मीद है कि वो कभी उसको छूटना ही नहीं चाहिए। हाँ, आजीवन कारावास चाहिए।
यानी आजीवन कारावास चाहते हैं। बेहद दुखद घटना है, आपने देखा यह पीड़ित परिवार है, रो रो कर बुरा हाल हो गया है।
और मैं इस घटना की घोर निंदा करता हूँ। जिसने भी इस घटना को अंजाम दिया है, कठोरतम कार्रवाई होनी चाहिए। मैं सीएम योगी जी से भी कहूँगा कि आप हमेशा खड़े रहते हैं और कहते हैं कि अपराधियों को हम छोड़ेंगे नहीं, लेकिन यह कहाँ से चूक हो रही है। सीएम योगी से भी आग्रह करूंगा और निवेदन करूंगा कि इस परिवार को आ, मदद की जाए, इस परिवार को न्याय दिलाया जाए। बहुत बहुत शुभकामना।